हेलो प्यारे साथियों, नमस्कार। अगर आप राजस्थान के गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने लेके आए ये विभिन्न वैकेंसियों में बार बार पूछे जाते हैं और आगे भी पूछे जा सकते हैं। लास्ट में आपसे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको उसका रिप्लाई जरूर देना है और वीडियो के एंड में बताना है कि आपकी कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, ठीक है। और वीडियो को लाइक और दोस्तों को शेयर जरूर करना। चलिए आज का अपना पहला प्रश्न है, राजस्थान के पहले गौ अभ्यारण्य की स्थापना से संबंधित है। तो दोस्तों चार ऑप्शन आपके सामने है, इसका जो राइट आंसर है वो दोस्तों बीकानेर है, ठीक है। राजस्थान की सबसे बड़ी दूध डेयरी कहाँ पर स्थापित है? दोस्तों जो राजस्थान की सबसे बड़ी दूध की डेयरी है वो कहाँ पर स्थापित है? वो है इसका राइट आंसर है रानीवाड़ा, ठीक है। रानीवाड़ा में दूध की सबसे बड़ी डेयरी है राजस्थान में। ऊन उत्पादन में राजस्थान का भारत में स्थान है। दोस्तों ऊन उत्पादन में राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए, इसका जो राइट आंसर है वो साथियों प्रथम स्थान है ऊन उत्पादन में राजस्थान का भारत में। राजस्थान में बतख चूजा केंद्र स्थापित है। दोस्तों राजस्थान में बतख और चूजा केंद्र कहाँ पर स्थापित है? वो है दोस्तों बांसवाड़ा में। राजस्थानी जनजीवन में ऊंट के आगे की टांगों के सहारे लटकती निवार को कहा जाता है। राजस्थानी जनजीवन में ऊंट के आगे की टांगों के सहारे लटकती निवार को कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर है गोड़िया या सरिया, ठीक है। राजस्थान का पहला फ्रोजन सीमन बैंक कहाँ व कब स्थापित किया गया? राज्य का यानी राज्य राजस्थान का पहला फ्रोजन सीमन बैंक कहाँ व कब स्थापित किया गया? तो इसका राइट आंसर है बस्सी, जो जयपुर में 14 अगस्त 2007 को स्थापित किया गया। दोस्तों इसमें दो क्वेश्चन बन रहे हैं कि राज्य का पहला फ्रोजन सीमन बैंक कहाँ, तो कहाँ पूछे तो दोस्तों बस्सी, और कब स्थापित किया तो इसका राइट आंसर होगा 14 अगस्त 2007 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य पशुपालन कल्याण बोर्ड की स्थापना राज्य के राइका रेवारी जाति के पशुपालकों के कल्याण हेतु कब की गई? तो दोस्तों इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपसे पूछा जा सकता है आगे की वैकेंसियों में। तो इसका है दोस्तों 13 अप्रैल 2005 को, ठीक है। राजस्थान को ऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन लिमिटेड है। तो दोस्तों राजस्थान को ऑपरेटिव दोस्तों कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन लिमिटेड है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों सी है, राज्य स्तरीय संस्था। राजस्थान में किस पशुधन का सर्वाधिक जो प्रतिशत है? दोस्तों इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में किस पशुधन का सर्वाधिक प्रतिशत है? राजस्थान में कौन से पशुधन अधिक पाए जाते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आप सभी को पता होना चाहिए, बकरी, ठीक है।
नेक्स्ट है, भेड़ पालन हेतु प्राथमिक चिकित्सा प्रशिक्षण संस्थान राज्य में कहाँ शुरू किया गया? जो भेड़ पालन हेतु प्राथमिक जो चिकित्सा प्रशिक्षण संस्थान राज्य में कहाँ शुरू किया गया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है जयपुर, ठीक है। किस पशु के लिए राजस्थान देश में एकाधिकार रखता है? दोस्तों किस पशु के लिए राजस्थान देश में एकाधिकार रखता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऊँट के लिए, ठीक है। ऊँट आपने राजस्थान का प्रसिद्ध पशु माना जाता है। राज्य में सीड मल्टीप्लेक्शन फोरम की स्थापना की गई है। दोस्तों राज्य राज्य में सीड मल्टीप्लेक्स फोरम की स्थापना की गई है, तो इसका राइट आंसर है रोजड़ी और बीकानेर में है, ठीक है। राज्य में सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला है, जो राज्य में सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है जोधपुर। पावड़ा जो परियोजना है जिन जिलों में जो क्रियान्वित की जा रही है, तो दोस्तों इन जिलों में से कौन से जिलों में क्रियान्वित की जा रही है? तो इसका राइट आंसर है अलवर और चित्तौड़गढ़। राज्य की पहली एडवांस मिल्क टेस्टिंग व रिसर्च लैब कहाँ शुरू की गई है? तो इसका राइट आंसर आप फटाफट दीजिएगा। इसका जो राइट आंसर है वो दोस्तों जयपुर है, ठीक है। राज्य सरकार द्वारा संचालित बकरी विकास एवं चारा उत्पादन परियोजना किस देश के सहयोग से शुरू की गई है? तो दोस्तों इसका जो किस देश का सहयोग लिया गया है वो है दोस्तों स्विट्जरलैंड। बागड़ी नस्ल की भेड़, दोस्तों जो बागड़ी नस्ल की भेड़ प्रमुखतया पाई जाती है वो दोस्तों बागड़ी जो बागड़ी नस्ल की भेड़ है वो कहाँ पे पाई जाती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है अलवर में पाई जाती है। अलवर में कौन सी भेड़ें पाई जाती है? बागड़ी नस्ल की भेड़ें पाई जाती है। लगभग पिचहत्तर प्रतिशत काले मुँह व पच्चीस प्रतिशत सफेद मुँह वाली बागड़ी नस्ल की भेड़ राजस्थान के किस जिले में पाई जाती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि लगभग पिचहत्तर प्रतिशत काले मुँह और पच्चीस प्रतिशत सफेद मुँह वाली बागड़ी नस्ल की भेड़ राजस्थान के किस जिले में पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों अलवर जिले में पाई जाती है। ऊन उत्पादन में राजस्थान का भारत में स्थान है। तो दोस्तों ऊन उत्पादन का ये पहले भी आ चुका है क्वेश्चन, तो राजस्थान में कौन सा स्थान है? इसका प्रथम स्थान है। राज्य पशुधन मिशन की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत की गई है? राज्य में पशुधन मिशन की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई है? तो इसका राइट आंसर है बारहवीं पंचवर्षीय योजना।
Rajasthan सरकार द्वारा केंद्रीय प्रवर्तित राष्ट्रीय गाय एवं भैंस प्रजनन योजना के तहत अच्छी नस्ल के बछड़ों के पालन हेतु कौन सी योजना प्रारंभ की गई है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों बछड़ा पालन योजना। राज्य में ऊंट प्रजनन का कार्य निम्न में से किसके द्वारा संचालित किया जा रहा है? दोस्तों जो राज्य में ऊंट प्रजनन का कार्य निम्न में से किसके द्वारा संचालित किया जा रहा है? तो इसका राइट आंसर है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। हल जोतने बोझ ढोने हेतु उपयुक्त मेवाती नस्ल की गाय राजस्थान के किन जिलों में पाई जाती है? तो दोस्तों आप सभी के सामने ऑप्शन रखे गए, इसका राइट आंसर है भरतपुर और अलवर में। राजस्थान में किसके द्वारा पशु गणना संपादित की जाती है? राजस्थान में किसके द्वारा पशु गणना सम, जो संपादित की जाती है? तो इसका राइट आंसर है राजस्व मंडल अजमेर में, ठीक है। नेक्स्ट है पशु जो मद, सॉरी मधुमेह पीड़ित रोगियों के लाभार्थ ऊंटनी का संस्कारित दुग्ध विपणन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों बीकानेर डेयरी। तो साथियों आज का मोस्ट क्वेश्चन है, ऊंट को राज्य पशु कब घोषित किया गया? जो अपने रेगिस्तान का जहाज बोला जाता है उसको कब घोषित किया गया? सभी को पता होना चाहिए, आप कमेंट्स बॉक्स में इसका रिप्लाई दोगे, ठीक है, ओके। तो साथियों आज के लिए बस इतना ही। आगे से दोस्तों अगर आपको ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो आज ही अपना चैनल सब्सक्राइब करके रखिएगा और पास में जो बेल आइकन आता है उसे ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि आपको राजस्थान गवर्नमेंट भर्ती की जो भी न्यूज़ हुआ प्लस दोस्तों आपको हर एक जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनकी आपको सबसे पहले अपने चैनल पर डाले जाते हैं, तो आप सबसे पहले प्राप्त कर सकते हो। वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you, okay bye.